दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आपके पास Samsung का फ़ोन है और आप अपने Samsung के फ़ोन में यहाँ पर आपको जो notification देखने को मिल रहा है, जैसा कि देखेंगे कि हमारे फ़ोन में कितना network speed है, उसके बाद हमारा कितना डेटा यूज हुआ है और उसमें मैंने वाईफाई से कितना डेटा यूज किया है। तो अगर आप भी अपने notification पैनल में Samsung के फ़ोन में network speed and data usage on करना चाहते हैं तो आप कैसे ऑन करेंगे, इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए, तभी आपको पता चलेगा कि आखिरकार Samsung के फ़ोन में network इंडिकेटर कैसे इनेबल किया जाता है, ताकि आपको पता चलता रहे कि आपके फ़ोन में जो डेटा है वो कितने स्पीड से चल रहा है। तो जैसे कि आपको क्या करना है कि आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना है और सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक बार सर्च कर लेना है। जैसे हम यहाँ पर सर्च करेंगे network, हम यहाँ पर सर्च करेंगे network और उसके बाद स्पीड। जैसे हम सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको देख लेना है कि आपके पास network speed इंडिकेटर आता है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में यहाँ पर network speed इंडिकेटर नहीं आता है तब आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक कर लेना है network और उसके बाद स्पीड और इंडिकेटर। जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे तो यहाँ पर एक एप्लीकेशन आ जाएगा। ये एप्लीकेशन होता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले आप इसे डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद आपको फिर से अपने फ़ोन में आ जाना है और इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले हम इसका जो स्टोरेज है इसे हम क्लियर कर देते हैं, ताकि आपको अच्छे से पता चले कि इसे कैसे इस्तेमाल करेंगे, कैसे आपको परमिशन चालू करना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारे फ़ोन में जो हमारा डेटा था, यहाँ पर notification में हमारा जो डेटा शो हो रहा था वो हमारा शो होना बंद हो चुका है। आपको क्या करना है कि अपने प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको इसे डाउनलोड करके आपको इसे ओपन कर लेना है। जैसे आप इसे ओपन करेंगे इसकी कुछ परमिशन आपको देना होगा। तो यानी कि सबसे पहला ये परमिशन होता है, इसे आप देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है। यहाँ पर मिल जाएगा डेली डेटा यूजेस, आप इसे चालू करेंगे। यहाँ पर मिल जाएगा डेली वाईफाई यूजेस, आप इस पर क्लिक करके इसे चालू करेंगे और इसे आप यहाँ से बंद कर देंगे। और उसके बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आप देखेंगे कि आपके फ़ोन में जो आपका डेटा यूजेस है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है और आपने कितना यूज किया है वो भी आपका यहाँ पर शो हो रहा है। तो Samsung के फ़ोन में इस तरीके से network speed and data usage setting को चालू करते हैं। अगर आप अपने फ़ोन में ये सेटिंग देखेंगे तो आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा, इसलिए आपको अपने फ़ोन में एक छोटा सा एप्लीकेशन इंस्टॉल ही करना पड़ेगा, network speed इंडिकेटर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।